गाइस मैं अभी आपको एक छोटा सा क्विक रिवीव देना चाहूंगा जो कि है एम्ब्रेन के इस पीस हजार एमेट वरे पावर बैंक के बारे में जिसमें एक यूएश्बी पोर्ट है दो यूएश्बी पोर्ट है अक्चली मतलब यूएश्बी आगे जहां से आप उसको चार्ज कर सकते हो आप नॉर्मल यूएश्बी टाइप बी यानि जो पहला पुराना आदा था उससे भी आप इसे चार्ज कर सकते हो और टाइप सी से भी आप इसे चार्ज कर सकते हो लेकिन आपको एक बात बताव किया इस मैं सब्साइब घ्र्रा यह अरई ऑब भी तक चल रही थी गाइस दो साल तक यह 2.30 साल काफी शळी थी और यह पाँच के साथ आई थी एक और एक चुछी से USB के Points ऐसे कर रलाए थी इस पंदर पाउच में यह ऐसे अंदर चले जाती है अब इसे आप ऐसे पाइट भी कर सकते हैं अब यह मस्त पाउच में आती है गाइज इसका रीजन शायद से मैंने इसको ओवरनाइट बहुत बार चार्जिंग पर लगा के रखा और हमेशा इसे जीरो तक डिस्चार्ज किया गाइज तो यह रीजन हो सकता है कि शायद यह इतने जल्दी खराब हो गई क्योंकि एक पावर बैंक को हमें पूरा डिस्चार्ज नहीं पावर बैंक नहीं इन जनरल कोई भी लीथियम आयन की जो बैटरी होती है गाईज उसे हमें कभी भी पूरा डिस्चार्ज नहीं करना है और पूरा चार्ज नहीं करना है बिसिकली तो उसकी लाइफस्पैन बढ़ जा दी है ऐसा मैंने कहीं पड़ा है अगर यह गलत है तो मुझे बताओ और सही है तो फिर इसे अपना हो और गाईज बटी गए यह पावर बैंक तो अच्छी थी आज इन दो साल जब तक वो चल रही थी देड़ दो साल गाईज तब तक वो अच्छी थी मैं इसे अपना कामेरा चार्ज करता था मोबाइल चार्ज करता था और बोट स्टोन वान थाउजन भी चार्ज करता था यह वही पावर बैंक है जिसको मैंने लगा के रखा था और बोट स्टोन के साथ यह पावर बैंक भी गिर गई थी गाईज बट उसके बाद भी यह एक साल तो चली थी एक साल हाँ पिछले आट नो मैंने मैंने इसे बहुत यूज किया था और लास्ट लास्ट मैं याने के अल्मोस्ट तीन चे मैना रिगरस यूज करने के बाद यह पावर बैंक बंद हो गई थी गाईज उसके पहले वह एक तेड़ साल भी चली थी तो काफी सही पावर बैंक है शायद स है इसके पहले मैंने सिस्का की एक पावर बैंक ली थी गाईज और फूल गई थी शायद वह मेरी आदत ही वैसी है कि मैं उसको रात बर चार्जिंग पर छोड़ देता हूं तो वैसा नहीं करना चाहिए शायद से गाईज हमें यह फूली नहीं पर यह बंद हो गई है चाल जिससे वह स्टार्ट हो जाती है वड़ा भी फिलाल नहीं हो रही है तो ठीक है कोई बात नहीं अपना धियान टकिए गाईज टेक केर